आज सावन का पहला सोमवार है और जैसा कि हम देख रहे हैं शिवालयों में बक्तों की भीड उमर पड़ी है वेशे तो सावन का ही एक विशेश महत्व है किन्तु सावन के सोमवार को अतीव विशेश महत्व दिया गया है सावन के महीने में खास तोर पर कुवारी कन्याएं अच्छे वर की प्राप्ती के लिए शिवालोयों में आती हैं और जल से शिवजी की प्रितिमादा अभिशेक करती हैं इस वक्त हम जालावार के जालरापाटन के नोलगा किले पर बने हुए आनंधाम मंदिर में हैं इस मंदिर की विशेषता ये है कि यहां पर राजस्तान का एक मात्र पारे का शूलिंग है जी हां यहां पर 108 किलो पारे का शूलिंग है जो पूरे राजस्तान में एक ही बताया जाता है और कहते हैं कि पारेके शिवलिंग की आराधना का एक विशेश महत्व है कहा जाता है कि अन्ये मंदिरों की तुल्ना में या अन्ये शिवलिंगों की तुल्ना में पारेके शिवलिंग की आराधना का प्रतिफल कई गुना ज़ादा मिलता है यहाँ पर सावन के महिने में दूर दरास से जारावार नहीं, यहाँ पर राजिस्तान के मालवा से लोग आते हैं, कहते हैं कि शीव बगवान की पारशीव लिंकी, सो शीव की पूजा करो पर एक पारशीव लिंकी पूजा करो, मनोकामना करो, यहाँ पर आकर तो पूरी होती ही मनो कामना, इसलिए यहांपर सावन के महिने में हजारों श्रदालू रोज आते हैं और रोज पूया करते हैं मनो कामना करते हैं. मेरे दादा जी यहांपर उकम चीह में irgendrix में यहांपर किलेधार है, यहाँपर पषूपती नात्खावी राजास्तान में यहां पर दिन राज श्रद्धालू सावन के महिनें बहुत आते हैं यहीं मेरी यहां जालों की गंटी के नाम से था तो इसलिए जाला पाड़न इसका नाम रखा इस मंदिर की इसी विशेशता को देखते हुए यहां पर राइस्तान ही नहीं बल्कि मद्यप्रदेश से भी श कि वरात्री के औसर पर जाला वार और जाला पाड़न शेहर के लोग इस मंदिर में उमर पड़ते हैं पूर मुक्चे मंत्री वसंदर राजे सिंध्या भी इस मंदिर में हमेशा दर्शिन करने आती रहती हैं जाला वार के आनंद धाम से भरत एक्स्पेस नियूज के लिए क